हेलो एवरीवन, आपका एक बार फिर से welcome करते हैं आज के हमारे इस फ्रेश वीडियो पे। तो आज इस वीडियो के अंदर मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा navi nifty 50 index fund direct growth के बारे में। इसमें मैं आपसे डिस्कस करूंगा कि ये जो म्यूचुअल फंड है इसने पिछले छः महीने, एक साल, तीन साल या फिर एनुअल रिटर्न क्या दिया है, आज की डेट में इसका एक एनबी का प्राइस क्या है, ये कितने स्टार रेटिंग म्यूचुअल फंड है, इसमें आप मिनिमम एसआईपी अमाउंट क्या लगा सकते हैं और इसका फंड साइज क्या है। साथ ही साथ मैं आपसे डिस्कस करूंगा इसके अंदर कौन-कौन सा स्टॉक लिस्टेड है और अगर आप इस म्यूचुअल फंड के अंदर कुछ पैसा जमा करते तो पिछले छः महीने, एक साल, तीन साल के अंदर आपको क्या रिटर्न देखने को मिलता। और लास्ट में मैं आपसे डिस्कस करूंगा कि क्या हमें navi nifty 50 index fund direct growth के अंदर इन्वेस्टमेंट करना चाहिए या फिर नहीं करना चाहिए। अगर आपने ऑलरेडी इन्वेस्ट किया है तो फिर आगे आप अपना एसआईपी या फिर लमसम के साथ क्या करेंगे। navi nifty 50 index fund direct growth ये एक अदर म्यूचुअल फंड है जो कि इंडेक्स कैटेगरी के अंदर आता है और ये काफी हाई रिस्क म्यूचुअल फंड है। इसने जो पिछले छह महीने पे रिटर्न दिया है वो रिटर्न है 15.57% का। एक साल के रिटर्न के ऊपर बात करते हैं तो एक साल में 32.26% का रिटर्न है। तीन साल के रिटर्न के ऊपर बात करें तो तीन साल में 14.89% का रिटर्न दिया है। और अगर एनुअल रिटर्न की बात करें तो एनुअल रिटर्न है 16.98% का। ध्यान देंगे अभी जो भी रिटर्न मैंने आपके साथ यहाँ पे डिस्कस किया ये इनका वन टाइम यानी कि लमसम का रिटर्न है। अगर आप एक बार में कुछ इन्वेस्टमेंट करते तो आपको ये रिटर्न देखने को मिलता। अगर आप एसआईपी के थ्रू इन्वेस्टमेंट करेंगे तो रिटर्न आपको कुछ और मिल सकता है। तो क्या मिल सकता है ये चीज मैं इसी वीडियो के अंदर आपके साथ डिस्कस करूंगा। अगर आप इस तरीके का म्यूचुअल फंड रिव्यू देखना पसंद करते हैं तो एक हमारा मेन चैनल है जो कि अभी आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा, तो इसको एक बार जरूर विजिट कीजिएगा। इसमें मैंने काफ़ी अच्छी अच्छी mutual fund review video upload करके रखा हूँ। एनएवी के ऊपर बात करते हैं तो आज के रेट में इसका एक एनएवी का प्राइस है सोलह रुपया तैंतीस पैसा। रेटिंग की बात करें तो ये three star rating mutual fund है। इसमें आप मिनिमम एसआईपी अमाउंट दस रुपया लगा सकते हैं और इसका फंड साइज है तेईस सौ सोलह करोड़ का। अब बात करते हैं कि अगर आप इस म्यूचुअल फंड के अंदर कुछ पैसा जमा करते तो फिर आपको क्या रिटर्न देखने को मिलता। इससे पहले अगर आपने अभी तक अपना इन्वेस्टमेंट स्टार्ट नहीं किया, स्टार्ट करना चाहते हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने अपना demate account का रेफरल लिंक दिया है। अगर आप मेरे रेफरल लिंक से ज्वाइन करते हैं तो फिर आपको कुछ रिवार्ड्स देखने को मिलेगा और आपको अकाउंट ओपनिंग या फिर अकाउंट मेंटेनेंस का कोई भी चार्ज नहीं देना होगा। अगर आप इस म्यूचुअल फंड के अंदर पाँच हज़ार रुपया पर मंथ जमा करते तो तीन महीने पे आपका पैसा जमा होता पंद्रह हज़ार, आपको मिलता पंद्रह हज़ार एक सौ बत्तीस रुपया। छः महीने की बात करें तो छः महीने में आपका पैसा जमा होता तीस हज़ार, आपको मिलता है इकतीस हज़ार चार सौ छप्पन रुपया। यानी छः महीने में आपको एसआईपी के थ्रू करीब साढ़े चार परसेंट का रिटर्न देखने को मिलता। और अगर एक साल की बात करें तो एक साल में आपका पैसा जमा होता साठ हज़ार, आपको मिलता चौंसठ हज़ार एक सौ अस्सी रुपया। यानी एक साल में करीब आपको सात परसेंट का रिटर्न देखने को मिलता।
अब अगर बात करें कि इस म्यूचुअल फंड के अंदर आप एक बार में एक लाख रुपया का लमसम करते तो छः महीने पे आपका एक लाख रुपया एक लाख सात हज़ार पाँच सौ तीन रुपया होता। एक साल में आपका एक लाख रुपया एक लाख बत्तीस हज़ार दो सौ साठ रुपया होता और तीन साल में आपका एक लाख रुपया एक लाख इक्यावन हज़ार छः सौ इक्यावन रुपया होता। होल्डिंग की अगर बात करें तो इसके अंदर जो टोटल स्टॉक लिस्टेड है वो टोटल पचास स्टॉक लिस्टेड है। अगर हम इसमें टॉप टेन और उसका सेक्टर वाइज डिस्कस करें तो पहला नाम आता है H D F C bank limited financial क्षेत्र, Reliance industrial limited energy, I C I C bank limited financial, Infosys limited technology, Larsen and Toubro limited construction, I T C limited consumer staples, Tata consultancy service limited technology, Bharti Airtel limited communication, Axis bank limited financial, State Bank of India financial क्षेत्र में है। अगर इसकी होल्डिंग एनालिसिस की बात करें तो इक्विटी पे है निन्यानवे पॉइंट आठ और कैश पे है जीरो पॉइंट दो परसेंट। इसकी इक्विटी सेक्टर एलोकेशन की अगर बात करें तो फाइनेंशियल पे है बत्तीस पॉइंट नौ, अदर्स पे सोलह पॉइंट नौ, एनर्जी पे पंद्रह पॉइंट सात, टेक्नोलॉजी पे बारह पॉइंट एक, ऑटोमोबाइल पे आठ पॉइंट एक, कंज्यूमर स्टेप्स पे आठ परसेंट और कंस्ट्रक्शन पे है छः पॉइंट चार परसेंट। यानी कि अगर आप navi nifty 50 index fund के अंदर अपना पैसा invest करेंगे तो आपका पैसा इन सारी कैटेगरी पे डिस्ट्रीब्यूट होकर के लगेगा। और आज के डेट में देखिए तो फाइनेंशियल सेक्टर काफ़ी अच्छा परफॉर्म कर रहा है, एनर्जी, टेक्नोलॉजी, ऑटोमोबाइल और कंस्ट्रक्शन। तो ये जो इक्विटी सेक्टर एलोकेशन है ये काफ़ी अच्छा परफॉर्म कर रहा है। तो यहाँ से अगर देखें तो navi nifty 50 index fund के अंदर 50% जो इन्वेस्टमेंट का क्राइटेरिया था वो तो पूरा हो रहा है और 50% हम लोग देखेंगे रिटर्न एंड रैंकिंग पे, अगर इनका स्टॉक भी अच्छा परफॉर्म कर रहा होगा तो फिर हम लोग इसके अंदर अपना इन्वेस्टमेंट करेंगे। इनकी एडवांस रेशियो की अगर बात करें तो इसका प्राइस टू अर्निंग रेशियो पच्चीस पॉइंट दो चार और पीवी रेशियो चार पॉइंट जीरो पाँच। अगर आप इस म्यूचुअल फंड के अंदर अपना पैसा invest करना चाहते हैं तो फिर लमसम या फिर एसआईपी आप दस रुपया से स्टार्ट कर सकते हैं। रिटर्न एंड रैंकिंग के ऊपर बात करते हैं और सबसे पहले बात करते हैं navi nifty 50 index fund का फंड रिटर्न, जो कि एक साल में बत्तीस पॉइंट तीन, तीन साल में चौदह पॉइंट नौ और एनुअल है सत्रह परसेंट का। वहीं पे इस कैटेगरी का जो एवरेज रिटर्न है यानी कि अदर इंडेक्स म्यूचुअल फंड का एक साल में बयालीस पॉइंट छः, तीन साल में अठारह पॉइंट एक का है। तो यहाँ से देखेंगे ये म्यूचुअल फंड एक साल या फिर तीन साल हमेशा अपना कैटेगरी एवरेज से कम रिटर्न दिया है और रिटर्न रैंकिंग भी कैटेगरी पे ये टॉप टेन में भी अपना जगह नहीं बना पा रहा है। तो अगर आप एक इंडेक्स म्यूचुअल फंड ढूंढ रहे हैं तो ये आपके लिए अच्छा विकल्प नहीं है। आप अभी तो फिलहाल के लिए इन्वेस्टमेंट मत कीजिए। अगर आपने ऑलरेडी invest किया है और आपने स्टार्ट किया है दस रुपया से अपना डेली का इन्वेस्टमेंट या फिर एसआईपी, तो फिर आप जो है इसके अंदर अपना इन्वेस्टमेंट कंटिन्यू रखेंगे। कहने का मतलब क्या है कि अगर आप नाभी एप्लीकेशन से अपना इन्वेस्टमेंट स्टार्ट किए हैं पर डे, वीकली या फिर मंथली के लिए, तो फिर ये आप इसको कंटिन्यू रखेंगे क्योंकि दस रुपया कोई बड़ी चीज़ नहीं है। अगर आप ज़्यादा पैसा लगाना चाहते हैं तो इस इंडेक्स म्यूचुअल फंड के अंदर आप अपना इन्वेस्टमेंट मत कीजिए। तो किस इंडेक्स म्यूचुअल फंड के अंदर आप अपना पैसा invest करेंगे, तो टॉप फोर अभी मैं यहाँ पे इंडेक्स म्यूचुअल फंड डिस्कस कर रहा हूँ, आप उसके अंदर अपना इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। पहला आप ट्राई कर सकते हैं DSP nifty next 50 index fund direct growth, four star rating mutual fund, एक साल का रिटर्न सत्तर परसेंट, तीन साल का बाईस पॉइंट छः और फंड साइज है सात सौ बीस करोड़ का। दूसरा आप जा सकते हैं UTI nifty next 50 index fund direct growth. तीसरा आप अपने पोर्टफोलियो पर रख सकते हैं Kotak nifty next 50 index fund direct growth. And चौथा आप अपने पोर्टफोलियो पर रख सकते हैं UTI nifty 200 momentum 30 index fund direct growth. इनकी एक्सपेंस रेशियो की बात करते हैं तो इनका एक्सपेंस रेशियो जीरो पॉइंट छः छः परसेंट का। एग्जिट लोड की बात करते हैं तो एग्जिट लोड नील है, यानी कि आप अपना पैसा यहाँ से किसी भी टाइम निकाल सकते हैं बिना कोई चार्जेस के। और स्टम्प ड्यूटी की बात करें तो स्टम्प ड्यूटी है zero point zero zero five percent. Tax implication की बात करते हैं, अगर आप इन्वेस्ट किया हुआ पैसा एक साल के अंदर निकालेंगे तो जो भी आपका रिटर्न होगा उस पर आपको बीस परसेंट का टैक्स पेमेंट करना होगा। अगर आप एक साल के बाद इससे अपना पैसा निकालते हैं और अगर एक साल में एक लाख पच्चीस हज़ार का रिटर्न बनता है तो फिर आपको साढ़े बारह परसेंट का टैक्स पेमेंट करना होगा। इनकी fund house and investment objects की अगर बात करें तो navi mutual fund total assist पे इंडिया पे छत्तीस नंबर पे रैंक करता है। इसका टोटल असिस्ट अंडर मैनेजमेंट है तिरसठ सौ उन्नीस करोड़ का। Navi nifty 50 index fund direct growth ये एक अदर म्यूचुअल फंड है जो कि लॉन्च किया गया navi mutual fund की तरफ से। गिरीश राज अभी इस फंड का करंट फंड मैनेजर है। इस फंड का करंटली असिस्ट अंडर मैनेजमेंट है तिरसठ सौ उन्नीस करोड़ का और लेटेस्ट भी है सोलह रुपया तैंतीस पैसा। Navi nifty 50 index fund direct growth ये एक काफ़ी हाई रिस्क म्यूचुअल फंड है। इसमें मिनिमम एस I P amount दस रुपये का सेट किया गया है और मिनिमम लमसम भी दस रुपये का सेट किया गया है। इसके फंड बेंचमार्क की अगर बात करें तो इसका फंड बेंचमार्क है nifty 50 total return index. तो आज इस वीडियो के अंदर मैंने आपके साथ डिस्कस किया navi nifty 50 index fund के बारे में। फिर मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट को इस तरीके का वीडियो की अच्छी जानकारी को लेकर के।